नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with Ravi पर। दोस्तों आज इस क्लास में हम उत्तराखंड करंट अफेयर्स पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम सितंबर माह का करंट अफेयर पढ़ेंगे। इससे पहले दोस्तों हमने सितंबर माह के 12 इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन पढ़े थे। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उसे भी जाकर जरूर देखिएगा और आज की क्लास भी दोस्तों इंपॉर्टेंट रहने वाली है, तो आप वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों में शेयर करिएगा। तो पहला प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड को निर्यात तैयारी सूचकांक में हिमालयी राज्यों में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, पहला स्थान। तो याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि सूचकांक से दोस्तों क्वेश्चन पूछा ही जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा कि उत्तराखंड को निर्यात तैयारी सूचकांक में हिमालयी राज्यों में पहला स्थान प्राप्त हुआ है। अगर बात करें कि 2022 में दोस्तों कौन सा स्थान प्राप्त था, तो नवा स्थान प्राप्त था। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और बताना है कि किस जिले के गोलज्यू महोत्सव को राजकीय मेला घोषित किया गया। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, चंपावत। तो चंपावत में दोस्तों जो गोलज्यू महोत्सव मनाया जाता है उसे राजकीय मेला घोषित किया गया है हाल ही में। जो दोस्तों मेला राजकीय मेला घोषित किया जाता है तो उसमें जितना भी दोस्तों आर्थिक खर्च होता है तो वह सरकार ही उठाती है। ठीक है, मतलब जो इसमें आर्थिक सहायता के लिए जो अनुदान दिया जाता है तो वह राज्य सरकार के द्वारा और केंद्र सरकार के द्वारा दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में चमोली की मानसी नेगी ने कौन सा पदक जीता? तो दोस्तों वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स ये आयोजित किए गए थे चीन में। तो दोस्तों इन गेम्स में मानसी नेगी ने स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। ठीक है, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स जो दोस्तों चीन में आयोजित किए गए तो इसमें मानसी नेगी ने स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में गढ़वाल आयुक्त किसे नियुक्त किया गया? तो दोस्तों हाल ही में गढ़वाल आयुक्त नियुक्त किए गए हैं विनय शंकर। तो राइट आंसर है ऑप्शन सी। अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में कुमाऊं कमिश्नर कौन है, तो दोस्तों दीपक रावत दोस्तों वर्तमान में कुमाऊं कमिश्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य के किस जिला अस्पताल को केंद्र सरकार द्वारा लक्ष्य पुरस्कार दिया गया? तो हाल ही में दोस्तों नैनीताल जिला अस्पताल को केंद्र सरकार के द्वारा लक्ष्य पुरस्कार दिया गया।
अठारहवां प्रश्न है कि उत्तराखंड महिला अंडर 19 क्रिकेट टीम की कप्तान किसे चुना गया? तो उत्तराखंड महिला अंडर 19 क्रिकेट टीम की कप्तान बनाई गई हैं दोस्तों कनक टुपरनिया, ठीक है, जो कि दोस्तों हरिद्वार की रहने वाली हैं। तो ये उत्तराखंड महिला अंडर 19 क्रिकेट टीम की कप्तान बनी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहा ऑप्शन सी। दोस्तों इस वीडियो में सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, आप वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा। और जो आपका बंदी रक्षक का एग्जाम होना है दोस्तों, तो उसके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ठीक है। इससे पहले दोस्तों मैंने तीन करंट अफेयर की वीडियो बनाई है, अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उन्हें भी जाकर जरूर देखिएगा। इससे दोस्तों आपको बंदी रक्षक एग्जाम में जरूर हेल्प मिलेगी। अगला प्रश्न है हमारा कि हरितालिका तीज उत्सव उत्तराखंड में कहाँ मनाया गया? तो हरितालिका तीज उत्सव दोस्तों यह मनाया गया है चमोली में। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। सॉरी, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है तो वह आपका देहरादून है, ठीक है। तो हरितालिका तीज जो मनाया गया तो वह देहरादून में मनाया गया है और देहरादून में भी दोस्तों गढ़ी कैंट, ठीक है। और ये जो हरितालिका तीज उत्सव है ये दोस्तों गोरखाली समाज से संबंधित है, याद रखिएगा। और ये 10 सितंबर से दोस्तों शुरू हुआ था। इसका शुभारंभ किया था पुष्कर सिंह धामी जी ने। बीसवां प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय मत्स्य आखेट प्रतियोगिता का आयोजन उत्तराखंड में कहाँ किया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय मत्स्य आखेट प्रतियोगिता का आयोजन जो किया गया तो वह चंपावत में किया गया है। सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, ठीक है। और इसका आयोजन दोस्तों 27 सितंबर से लेकर 29 सितंबर तक हुआ है, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा। और इस उत्सव को मनाया है दोस्तों महाकाली नदी में और चंपावत के चूका क्षेत्र में दोस्तों इसे मनाया गया। इक्कीसवां प्रश्न है कि जल क्रीड़ा प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की गई? तो जल क्रीड़ा प्रतियोगिता दोस्तों यह आयोजित की गई है टिहरी में। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और बताना है आपको कि उत्तराखंड की पहली धार्मिक फीचर फिल्म कौन सी है? तो दोस्तों हाल ही में उत्तराखंड की पहली धार्मिक फीचर फिल्म बनाई गई, ठीक है। इसका नाम है दोस्तों माँ धारी देवी, ठीक है। तो उत्तराखंड की पहली धार्मिक फीचर फिल्म है माँ धारा दे, धारी देवी। इसके जो निर्माता हैं दोस्तों तो वह देबू रावत हैं। तो आपको निर्माता भी याद रखने हैं, देबू रावत। तेईसवां प्रश्न है कि कल्चर एंड स्पोर्ट्स पायरेक्सिया 2023 का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो कल्चर एंड स्पोर्ट्स पायरेक्सिया 2023 का शुभारंभ किया गया है दोस्तों पुष्कर सिंह धामी जी के द्वारा। ठीक है, तो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी के द्वारा कल्चर एंड स्पोर्ट्स पायरेक्सिया 2023 का शुभारंभ किया गया और कहाँ किया गया दोस्तों? यह एम्स ऋषिकेश में किया गया है। चौबीसवां प्रश्न है, उत्तराखंड में कितने कलाकारों को संगीत नाटक अकेडमी अमृत अवार्ड से सम्मानित किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी चार। तो चार कलाकारों को दोस्तों संगीत नाटक अकेडमी अमृत से सम्मानित किया गया। ठीक है, और ये सम्मानित किया है दोस्तों वर्तमान में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी ने। ठीक है, जो दोस्तों भैरव दत्त तिवारी हैं और जगदीश डोंडियाल, इन्हें दोस्तों लोक संगीत व नृत्य में यह अवार्ड दिया गया है। नारायण सिंह बिष्ट को दोस्तों लोक संगीत व जुगल किशोर पेटसोली को उत्तराखंड की प्रदर्शन कला में समग्र योगदान के लिए अमृत अवार्ड से सम्मानित किया गया। ठीक है, आप जानते होंगे जुगल किशोर दोस्तों ये एक प्रमुख लेखक भी हैं। ठीक है, इनकी पुस्तक है राजा राजा मालूशाही, ठीक है, और मध्य हिमालय की अमर प्रेम कथा। तो ये दोस्तों दो पुस्तकें आपको याद रखनी हैं और इम्पोर्टेंट पुस्तकें हैं। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपकी परीक्षा में सीधे देखने को मिल सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। आज का आपका होमवर्क रहेगा कि राज्य में अनुसूचित जनजाति के लिए कितनी विधानसभा सीटें आरक्षित हैं। ठीक है, तो कमेंट करके दोस्तों इसका आंसर आपको जरूर बताना है। साथ में बताना है दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी। आई होप आपको पसंद आई होगी और ये क्लास आपको एग्जाम में जरूर हेल्प करेगी। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास के साथ क्लास के साथ। तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।